जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं re kyc form for individual, यानी bank of baroda में केवाईसी करने के लिए आपको ये फॉर्म भरने की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो इस फॉर्म को कैसे भरते हैं मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा और यह भी समझाऊंगा कि इसके साथ कौन-कौन डॉक्यूमेंट लगेगा। ठीक है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरा समझ में आ जाए। ठीक है, तो ये फॉर्म आपको ले लेना है। अगर बैंक में नहीं मिलता है तो आप इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले आपको यहाँ पर लिखा है पर्सनल। ठीक है, यहाँ पर लिखा है कस्टमर आईडी। कस्टमर आईडी अगर आपको पता है तो आप इसमें भर सकते हैं, अगर कस्टमर आईडी नहीं पता है तो इसे आप खाली भी छोड़ सकते हैं। ठीक है, उसके बाद है यहाँ पर अकाउंट टाइप, माइनर है या नॉर्मल है, तो यहाँ पर नॉर्मल पे आप टाइप टिक मार लीजिएगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर लिखा है कस्टमर नेम। यहाँ पर देखिए आप, आपको जो भी भरना है वो आप कैपिटल लेटर में भरेंगे। ध्यान समझिएगा, आप जो भी भरेंगे कैपिटल लेटर में नाम होना चाहिए। इसमें पहले लिखेंगे आप फर्स्ट नाम, जैसे मैं लिख-, मैं लिखा हूँ रोशन। उसके बाद आप लिखेंगे मिडल नेम, ठीक है, जैसे मैं लिखा हूँ कुमार। उसके बाद लिखेंगे आप लास्ट नेम, जैसे लिखा हूँ मैं यादव। ठीक है, तो ऐसे ही लिखेंगे आप। उसके बाद यहाँ पर लिखा है फादर या स्पाउस या मदर नेम, तो आप अपना पिताजी का नाम लिख सकते हैं, नहीं तो अगर आपका शादी हो गया तो आप अपना वाइफ का नाम भी डाल सकते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है डेट ऑफ बर्थ, आपका जो भी जन्म तिथि है वो यहाँ पर डाल दीजिएगा। ठीक है, ध्यान समझिएगा। और यहाँ पर लिखा है जेंडर, अगर आप मेल हैं तो मेल पे टिक मारेंगे, अगर फीमेल है तो फीमेल पे मारेंगे टिक। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर है पेन नंबर, आपका जो भी पेन नंबर है पैन कार्ड में देख करके पेन नंबर आप यहाँ पर भर दीजिएगा। अगर पैन कार्ड आपका नहीं बना है या नहीं है तो आपको अलग से फॉर्म नंबर 60 भरना होगा। ठीक है, चलिए उसके बाद यहाँ पर है, यहाँ पर लिखा है कि proof of identity address document proof, यहाँ पर यस यस यानी क्या क्या दिए थे आप खाता खुलवाते समय। ठीक है, डॉक्यूमेंट में आधार कार्ड दिए थे तो मैंने आधार कार्ड लिखा था। करंट एड्रेस के लिए क्या डॉक्यूमेंट दिए थे, आधार कार्ड, तो मैंने आधार कार्ड लिख दिया हूँ। उसके बाद ध्यान समझिएगा, उसके बाद यहाँ पर लिखा है ऑक्यूपेशन इनकम, तो आप क्या है, salary, self employed, retired, self employed professional, housewife है, पॉलिटिशियन है, प्राइवेट लिमिटेड है, प्रॉपर्टीशिप है, पब्लिक सेक्टर है, जो भी है आप यहाँ पर भर सकते हैं। तो मैं फिलहाल स्टूडेंट हूँ तो स्टूडेंट पे टिक मार दिया हूँ। ठीक है, आप जो हो वो भर सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे में आ जाना है, इस सब में सेल्फ एम्प्लॉय इस सब में छोड़ देना है, इस सब में आपको आ जाना है ग्रॉस एनुअल में। ठीक है, इसमें आपका मतलब ग्रॉस एनुअल का मतलब सालाना कितना कमा लेते हैं, मतलब एक साल में कितना होता है आपको। ठीक है, तो मैं यहाँ पर फिलहाल आपको समझाने के लिए दे दिया, दे दिया हूँ 50,000 से 1 लाख के बीच में। ठीक है, उसके बाद रेसिडेंट्स टाइप, इसमें यहाँ पर ऑन, इसमें टिक मार लीजिएगा। इसका मतलब है कि जहाँ आप रहते हैं वो जहाँ का ज़मीन है वो आपका है या आपके फैमिली का है या आपके नाम से है। ठीक है, तो आप मैं आप यहाँ पर टिक मार लीजिएगा। ठीक है, अगर फैमिली का है तो फैमिली पे टिक मारिएगा। अब यहाँ पर समझिए, यहाँ पर लिखा there is no change in my Mailing permanent address contact number, और यहाँ पे लिखा है I wish to change my mailing permanent address contact details as below. इसका मतलब समझिए आप पहले, देखिए अगर आप परमानेंट एड्रेस चेंज नहीं करवाना चाहते हैं तो आप इस पे टिक मारेंगे, ठीक है, ध्यान समझिएगा। अगर आप परमानेंट एड्रेस चेंज नहीं करवाना चाहते हैं तो आप पे, आप इस पे टिक मारेंगे। अगर आप चेंज करवाना चाहते हैं तो इस पे टिक मारेंगे, ठीक है। और यहाँ पे लिखा है डॉक्यूमेंट अटैच, इसका मतलब समझिए आप, मेलिंग और परमानेंट एड्रेस सेम है। जैसे कि मान कर रखिए आपका ड्राइविंग लाइसेंस और आधार कार्ड दोनों में सेम एड्रेस है, सब कुछ मेलिंग तिलिंग जो भी है सब कुछ सेम है, तो आप इन दोनों पे टिक मार लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे, फ्लैट, यहाँ पर है परमानेंट एड्रेस, यहाँ पर फ्लैट नंबर आपका जो भी हो वो डाल सकते हैं, बिल्डिंग नंबर यानी बिल्डिंग नंबर जो भी है वो भी डाल सकते हैं। उसके बाद रोड नेम, आप जहाँ रहते हैं उस रोड का नाम क्या है वो भी डाल सकते हैं। लैंडमार्क, आप जहाँ रहते हैं उस लैंड का क्या नाम है वो भी डाल सकते हैं। उसके बाद सिटी, आप कहाँ रहते हैं वो भी आप डाल सकते हैं यहाँ पर। उसके बाद स्टेट, आप कौन से राज्य में रहते हैं, मैं, मैं बिहार से हूँ तो बिहार डाल दिया हूँ। उसके बाद यहाँ पर लिखा है पिन कोड, आपका जो भी पिन कोड नंबर है वो डाल सकते हैं। उसके बाद कंट्री में इंडिया कर दीजिएगा। उसके बाद ईमेल आईडी है आपके पास तो ईमेल आईडी डाल सकते हैं। उसके बाद मोबाइल नंबर, अपना मोबाइल नंबर जो भी हो वो डाल सकते हैं। उसके बाद लिखा है मेलिंग करंट एड्रेस, अगर आपका परमानेंट एड्रेस और डिफरेंट और करंट एड्रेस सेम है तो आप यहाँ पर डीओ लिख देंगे, ठीक है। नहीं तो अगर चेंज है तो आप यहाँ पर फिर से अपना चेंज लिख देंगे, यानी जो आपका अलग है तो वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर इस सब में कुछ नहीं करेंगे, डायरेक्ट नीचे आ जाना है आपको। नीचे में लिखा है पेन, फिर से आप पैन कार्ड नंबर यहाँ पर लिख देंगे। अगर पैन कार्ड नहीं है तो आप पैन कार्ड नहीं है तो फॉर्म नंबर 60 भरना होगा आपको, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर लिखा है पैलेस, पैलेस का नाम जहाँ ब्रांच है वहाँ का पैलेस का नाम यहाँ पर डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर डेट, जिस तारीख को इस फॉर्म को आप भर रहे हैं उस तारीख का डेट यहाँ पर लिख देंगे। आप यहाँ पर साइन करेंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा साइन ऐसा करना है जैसे बैंक में आप साइन करते हैं वैसा ही साइन करना है आपको। अगर अंग्रेजी में साइन करते हैं तो अंग्रेजी में साइन करेंगे, अगर हिंदी में साइन करते हैं तो हिंदी में साइन करेंगे, ये ध्यान रखना है आपको। उसके बाद यहाँ पर आप फोटो, एक रिसेंट एक फोटो लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर लिखा है फॉर ब्रांच यूज ओनली, इसके नीचे में जो भी होगा आप नहीं करेंगे, इसमें कुछ नहीं भरेंगे, या ऑफिस के बैंक मैनेजर जो भी होगा वो भरेंगे, आप नहीं भरेंगे। चलिए मैं आपको बताता हूँ डॉक्यूमेंट इसमें क्या क्या लगेगा। इसमें आप आधार कार्ड का फोटोकॉपी, ठीक है, बैंक का फोटोकॉपी और पैन कार्ड का फोटोकॉपी इसमें लगा के अटैच करके जमा कर देंगे, आपका केवाईसी हो जाएगा। तो वीडियो कैसा लगा हो हमें जरूर बताना, अच्छा लगा हो तो लाइक करना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद।